हे गाइस, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, हमारे पास में Mahindra Bolero B6 variant गाड़ी है। अलॉय व्हील्स भी इसमें डले हुए हैं जो कि न्यू महिंद्रा लोगों के साथ में आपको देखने को मिलेंगे। और अभी इसमें कुछ एसेसरीज का इंस्टॉलेशन भी हो रहा है, एंड्रॉइड का इंस्टॉलेशन भी हो रहा है। तो वीडियो में बने रहिए, अभी फुल इंस्टॉलेशन मैं आपको इस गाड़ी का बताने वाला हूँ।
सो गाइज, ये है हमारी all new Mahindra Bolero B6 variant जो कि आपको महिंद्रा के न्यू लोगों के साथ में अभी मिलने लगी है। तो इसका ओवरव्यू आप यहाँ देखिए, वाइट कलर की गाड़ी है, बी सिक्स का ओरिजिनल बॉडी ग्राफिक्स इसके ऊपर देखने को मिलेगा। साथ ही पंद्रह इंच के अलॉय व्हील्स जो कि diamond cut silver and black combination में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फ्रंट लुक देखें तो यहाँ पर ग्रिल पर आपको महिंद्रा का न्यू लोगो देखने को मिल जाएगा जो कि लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगता है। बी सिक्स वेरिएंट है, कंपनी आपको फॉग लैंप्स नहीं दे रही है, आफ्टर मार्केट में फॉग लैंप्स डाल सकते हैं। इसके अलावा ये जो गाड़ी है काफ़ी डैशिंग लुक के साथ में आपको यहाँ पर दी गई है महिंद्रा की तरफ से। तो चलिए इस गाड़ी के अंदर अभी सारा काम किया जाने वाला है जिसका मैं आपको ओवरव्यू देने वाला हूं, तो आप वीडियो में बने रहिए मेरे साथ में। अभी आप देखें बैक साइड में यहाँ पर लगाया गया है भाई अलॉय व्हील जो कि महिंद्रा के न्यू लोगों के साथ में आपको देखने को मिलेगा। गाड़ी काफ़ी बढ़िया लुक के साथ में हो जाती है जब आप इसमें अलॉय व्हील डाल सकते हैं। यहाँ देखिए बोलेरो बी सिक्स की बैजिंग आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ भाई इस गाड़ी के अंदर अभी हम लोग इंफोटेनमेंट सिस्टम जो है चेंज करने वाले, फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम डालेंगे, जे बी एल के नाइन इंच के बड़े वाले स्पीकर्स डालेंगे, लैमिनेशन, सीट कवर और बहुत कुछ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ देखेंगे, हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेंटर ऑफ अट्रैक्शन जो कि है ये अलॉय व्हील्स, जिसमें आपको महिंद्रा का न्यू लोगो देखने को मिलेगा। डायमंड कट अलॉय व्हील्स है, ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है। पंद्रह इंच के जो ट्यूबलेस टायर गुड ईयर के कंपनी ने आपको इसमें जो दिए है उसी टायर के अंदर में ये अलॉय व्हील का इंस्टॉलेशन किया गया है। और सेट ऑफ फाइव पीस है जिसमें आप देख सकते हैं चारों ही टायर्स के अंदर ये अलॉय व्हील्स डाले हैं और स्टेपनी में भी आपको अलॉय दिया गया है। तो ये जेन्युइन महिंद्रा वाले अलॉय हैं। आफ्टर मार्केट आप चाहे तो आफ्टर मार्केट भी आपको ये मिल जाते हैं, लेकिन ये देखिए ये चीज़ लगने के बाद में गाड़ी काफ़ी बल्कि लुक में लगने लगती है, बहुत बढ़िया इसका लुक आता है। तो आप भी बोलेरो गाड़ी खरीद रहे हैं तो ये अलॉय व्हील्स आप कंपनी से आफ्टर मार्केट डलवा सकते हैं। न्यू महिंद्रा लोगों के साथ में अब आपको ये मिलने लगे हैं। इसके अलावा मैं आपसे बात करूं बैक साइड में तो यहाँ पर देखिए जो स्टेपनी कवर होता है वो यहाँ पर निकल जाता है यदि आप यहाँ पर अलॉय व्हील्स डालते हैं तो। काफ़ी बढ़िया ग्रिपिंग के साथ में ट्यूबलेस टायर गुडईयर कंपनी के महिंद्रा कंपनी दे रही है। दो सौ पंद्रह पचहत्तर आर पंद्रह पंद्रह इंच के ट्यूबलेस टायर के साथ में पंद्रह इंच के अलॉय व्हील्स इस गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दिए गए हैं। इसके अलावा हम लोग बात करें तो इस गाड़ी में डोर वाइजर, रूफ रेल और स्पॉइलर का इंस्टॉलेशन भी किया। ये एक बेसिक एसेसरीज होती है जो कि आप अपनी बोलेरो गाड़ी के लिए प्रीफर कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ पर तो देखिए हेडलाइट क्रोम यहाँ पर लगाया गया है।
क्रोम किट कॉम्बो पैक के अंदर सारा क्रोम एलिमेंट्स मिल जाता है, जिसमें headlight, tail light, side mirror, fog lamp, ventilator chrome, ये सारे क्रोम्स आते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं अभी टेल सॉरी हेडलाइट का जो क्रोम क्रोम है यहाँ पर लगाया गया है। लुकिंग वाइज बहुत ही बढ़िया लगता है। नीचे में आप देखेंगे फॉग लैम्प्स नहीं है तो आफ्टर मार्केट फॉग लैम्प्स आप डाल सकते हैं। वाइट कलर के लाइट में, येलो कलर के लाइट में आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ डोर हैंडल क्रोम यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पर लगाई गई है। काफ़ी बढ़िया लगते हैं। सेट ऑफ फोर पीस ही आते हैं और बैक साइड के डोर के लिए आपको अलग मिलता है। वेंटिलेटर क्रोम यहाँ पर लगाया गया है, आप देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया इसका लुक रहता है। और इसके अलावा हम बात करें तो ये टेल लैम्प का क्रोम आपको कुछ इस तरीके से न्यू डिज़ाइन के साथ में मिल जाता है। तो ये ओवरऑल बोलेरो बी सिक्स की एक्सटीरियर क्रोम एसेसरीज है जो कि मैंने आपको बताई है। ये सारा क्रोम एलिमेंट्स आप खुद भी आ, लगा सकते हैं। थ्री एम टेप रहता है उसके बैक साइड में, उसको निकाल के आपको चिपकाना होता है सिंपली। अब हम बात करेंगे भाई गाड़ी के सब में बढ़िया चीज़ वो है इस गाड़ी का रूफ रेल। ब्लैक कलर का है, देखिए बोलेरो उस पर लिखा हुआ है, एबीएस क्वालिटी का है, इसे भी चिपकाया जाता है, थ्री एम टेप लगा रहता है, उसकी मदद से इसको ऊपर में चिपका दिया जाता है। यहाँ देखिए बी एन डब्ल्यू कंपनी का है, क्वालिटी प्रोडक्ट है। और सब में इंपॉर्टेंट है भाई वाइट कलर की गाड़ी पे ब्लैक कलर का ये, ये जो रूफ रेल है ना काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, स्पोर्टी लुक के साथ में आपको देखने को मिलता है। तो black and white combination attractive लगता है तो ब्लैक कलर का आप लगवा सकते हैं, या फिर इसमें ऑप्शन आपको वाइट कलर का और सिल्वर एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन भी मिल जाता है। यहाँ देखेंगे जो जो डोर वाइजर हैं ब्लैक कलर के एबीएस क्वालिटी के सेट ऑफ सिक्स पीस यहाँ पर लगाए गए, जेन्युइन है और साथ ही साथ भाई एबीएस क्वालिटी के साथ में आते हैं। एबीएस क्वालिटी मतलब आपकी जो गाड़ी धूप वगैरह में खड़े रहती है तो वो धूप के कारण कलर फैड हो जाता है, लेकिन ये जो चीज़ है इसका कलर फैड नहीं होगा, ये लॉन्ग टाइम तक आपकी गाड़ी के अंदर एकदम चमकते हुए रहेंगे। यहाँ हम देखेंगे तो इसका साइड प्रोफाइल जो अलॉय व्हील्स हैं, बॉडी ग्राफिक्स हैं और यहाँ पर साइड फुट स्टेप। अभी क्या हो रहा है, जो कंपनी आपको गाड़ियाँ दे रही है उसमें साइड फुट स्टेप लगा के नहीं दे रही है, क्योंकि उन कंपनी के पास स्टॉक नहीं है या फिर वो डिले कर देती है। तो कोई दिक्कत नहीं, यदि आपको साइड फुट स्टेप नहीं दिया तो आफ्टर मार्केट भी आप डलवा सकते हैं। इसमें दो एल्यूमिनियम वाले भी मिल जाते हैं, ब्लैक वाले भी मिल जाते हैं। अब हम बात करेंगे बैक साइड के लुक के लिए। तो बैक साइड के लुक के लिए यहाँ आप देखिए एबीएस स्पॉइलर डाला है, एलईडी वाला है, इसे स्पॉइलर कहा जाता है, बॉडी कलर में मिलता है। साइड में ये जो दिख ली क्लिप, ये क्लिप की मदद से इसको होल्ड किया जाता है, कोई ड्रिल वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। और बैक साइड के टेल लैम्प में इसकी वायरिंग की जाती है जो कि आप यहाँ देख सकते हो। और जब भी गाड़ी का ब्रेक दबाएंगे तो इसका लाइट ऑन हो जाता है, तो इसे स्पॉइलर कहा जाता है। अभी ये चीज़ लगने के बाद में गाड़ी का एक्सटीरियर लुक देखिए कितना बल्कि हो गया है। और बैक साइड के डोर हैंडल का क्रोम भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। एक चीज़ हमारी रह गई वो इस गाड़ी के बैक साइड का बम्पर गार्ड, जो कि अभी हम लोग लगाएंगे।
सो गाइस अभी हमारे पास में Mahindra Bolero B six variant गाड़ी है और यहाँ पर अपग्रेड कर रहे हैं हम लोग नाइन इंच का फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम। यहाँ आप देख सकते हैं भाई हमारे पास में, यहाँ आप देख सकते हैं भाई हमारे पास में है ब्लॉकबस्टर सीरीज़ का 103 प्लस वेरिएंट, जो कि two plus thirty two G B के स्टोरेज के साथ में आता है। एंड्रॉयड टेन वर्जन है, नाइन इंच है और वन ईयर की कंपनी इसमें वारंटी भी देती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये यहाँ पर लगा दिया गया है। चलिए इसके स्पेसिफिकेशन की जानकारी लेते हैं हम लोग।
सो गाइस अभी इस गाड़ी के अंदर टच स्क्रीन डाला जा रहा है, ब्लॉकबस्टर कंपनी का है, B B T one zero three plus के नाम से मिलता है। दो बत्तीस two G B plus thirty two G B variant है, एंड्रॉयड इलेवन वर्जन आपको इसमें मिल जाता है। अब यहाँ देखिए, इसे इंस्टॉल करने के लिए एक फ्रेम चाहिए, जो कि आप ये प्लास्टिक वाली फ्रेम देख सकते हैं। एसी वेंट में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं जाता है। अभी ये देखिए, ये क्या है, बटन्स को कवर कर लेती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप एसी की जो बटनें हैं उसका यूज़ नहीं कर पाएंगे। यहाँ देखिए कर्व्ड बना हुआ है ये शेप, एसी की जो हवा है सीधी सिंपली कर्व्ड के थ्रू आ जाती है सामने। अब यहाँ देखेंगे नीचे में, तो आपको सिंपली क्या करना है, इस तरीके से बटन को यूज़ करना है। ज़्यादा यूज़ तो रहता नहीं है एसी का, तो अब इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं बटन्स का। तो ईजीली देखिए ये मूव कर रही है बटन यहाँ से, तो नीचे से जो बटन है एसी की आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो फ्रेम है ना, ये काफ़ी बढ़िया रहता है। आप गाड़ी को अगर कहीं पे भी गड्ढे वगैरह में चला रहे हैं, रफली चला रहे हैं, ऑफ रोडिंग कर रहे हैं, तो ये फ्रेम निकलता नहीं है। आपको अगर ऊपर वाला चाहिए फ्रेम, तो वो फ्रेम जो रहता है ना, वो टूट जाता है। तो ये बेस्ट फ्रेम है जो कि आप बोलेरो गाड़ी के लिए लगा सकते हैं। अभी देखिए नाइन इंच का डिस्प्ले है, यहाँ पर कॉर्नर में सारी कैप्टिव टच बटन दी गई है। ब्लॉकबस्टर का यहाँ बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगा और ये फुल एंड्रॉयड टच स्क्रीन है। क्लिक करने पे तुरंत रिस्पॉन्स मिलता है। प्रीलोडेड सारी एप्लीकेशन इस डिस्प्ले के अंदर कंपनी ने प्रोवाइड की है। और सब में इंपॉर्टेंट है भाई, इसके अंदर आपको है ना सारे प्रीलोडेड एप्लीकेशन कंपनी ने ऑलरेडी दे दी है। इक्वलाइज़र की बात करें तो ये देखिए साउंड आउटपुट के लिए इसके अंदर इक्वलाइज़र है जो कि बहुत बढ़िया है। अभी JBL के स्पीकर्स हमारे इंस्टॉल होने वाले हैं, उसके साथ कनेक्टिविटी मिलेगी, साउंड आउटपुट आपको बहुत बढ़िया देखने को मिलेगा इस इक्वलाइज़र का। इसमें फाइल एक्सप्लोरर भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसमें आप इसमें आपकी जो गैलरी है उसके अंदर आपने पेन ड्राइव वगैरह कुछ भी लगाया है तो उसकी सारी जानकारी यहाँ पर आपको मिलेगी। इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर जो है कार सेटिंग्स, इंजन सेटिंग्स भी आपको मिल जाती है। और यहाँ ये देखिएगा, ये रेडियो भी इसके अंदर प्री इंस्टॉल है, तो अपने पसंद का जो भी आपका फ्रिक्वेंसी है वो डाल के आप रेडियो का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। साथ ही इसके अंदर चार speaker connection, reverse parking camera का कनेक्शन भी किया गया है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आप इसके साथ कर सकते हैं। इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए आपको वाईफाई का इस्तेमाल करना होगा, तो यहाँ पर वाईफाई की सारी सेटिंग्स दी गई है। आप अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन कीजिए और वाईफाई से इसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी कर सकते हैं। यहाँ आप देखिए ये जो म्यूज़िक प्लेयर है इसके अंदर पहले से दिया गया है। ब्लूटूथ के थ्रू भी आप म्यूज़िक चला सकते हैं, पेन ड्राइव के थ्रू भी चला सकते हैं, ऑक्स केबल के थ्रू भी चला सकते हैं और ये जीपीएस भी आपको दिया जाता है, तो ये गूगल मैप जो है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कहीं पर भी जाना है डेस्टिनेशन डालिए और बढ़िया इस गूगल मैप का इस्तेमाल इस डिस्प्ले के थ्रू आप कर सकते हैं। अभी ऑफलाइन है, आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी करने के बाद में ये ऑनलाइन हो जाएगा। अभी हम बात करें सब में इंपॉर्टेंट होता है कोई भी टच स्क्रीन का कि उसका डिस्प्ले कैसा है, वो बहुत बढ़िया है, रिस्पॉन्सिव है। अब यहाँ पर अगर आप स्टीयरिंग कंट्रोल बटन्स डालते हैं तो वो उसका अटैचमेंट भी इसके साथ में हो जाता है, तो ये स्टीयरिंग कंट्रोल को भी अटैच कर लेता है। इसके अलावा हमारा बैक साइड के जो कैमरा है उसके साथ में अटैचमेंट किया गया है। यूट्यूब से आप फुल एचडी जो वीडियोस है वो प्ले कर सकते हैं। अभी हमारा क्या है, यहाँ पर इंटरनेट कनेक्ट नहीं है, इसके अंदर आप अपना लॉगिन कीजिए और यूट्यूब से वीडियो वगैरह भी देख सकते हैं। सेटिंग्स में जाए देखिए general setting, navigation setting, brightness, radio region, ये सारी सेटिंग्स आपको दी जाती है। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जब भी आपको इस्तेमाल करना हो आप इसको कर सकते हैं। फैक्ट्री रीसेट, सिस्टम अपडेट, अभी एंड्रॉयड 10 वर्जन इसमें बॉक्स पे लिखा है, लेकिन इसके अंदर अपडेट करने पे एंड्रॉयड 11 भी आपको मिल जाता है। गूगल असिस्टेंट भी इसके अंदर दिया गया है, तो गूगल असिस्टेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको लॉगिन करना होगा, then उसके बाद में ये वर्क करेगा। अब यहाँ हम देखिए गूगल मैप भी है, गूगल क्रोम भी है, तो आप सर्च कर सकते हैं। प्ले स्टोर है, यहाँ से देखिए आप, आप अपना मोबाइल फ़ोन को अगर कनेक्ट करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर पिन भी दिया है, तो कनेक्ट करने पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी से आप इसके अंदर बढ़िया सॉन्ग वगैरह प्ले कर सकते हैं। टूल बॉक्स में सारी जानकारी आपको मिल जाती है, जीपीएस मॉनिटर से लेकर सब कुछ जानकारी आपको इस डिस्प्ले के अंदर मिल जाती है। अभी हम बात करें भाई इसके वीडियो क्वालिटी की, तो एक सैंपल वीडियो आपको मैं चला के दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये है इसकी वीडियो क्वालिटी, काफ़ी बढ़िया है, फुल एच डी व्यू है। मूवीज़ वगैरह आप पेन ड्राइव लगा के भी देख सकते हैं, यूट्यूब से भी आप ऑनलाइन वीडियो देख सकते हैं। तो क्वालिटी के मामले में ये जो डिस्प्ले बहुत ही बेहतर है। तो आपने यदि Bolero B four, B six, B six optional गाड़ी खरीदी है तो इस्तेमाल आप कर सकते हैं इस ब्लॉकबस्टर का एंड्रॉयड सिस्टम, जो कि two plus thirty two G B variant के साथ में आता है। क्वालिटी आप यहाँ खुद ही देख सकते हैं कितनी बढ़िया क्वालिटी है और डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी आपको काफ़ी बेहतरीन इसमें देखने को मिल जाएगी। अभी इस गाड़ी के अंदर कंपनी आपको देती है निपॉन कंपनी का सिस्टम, सॉरी कैनवुड कंपनी का सिस्टम देती है और बैक साइड में निपॉन कंपनी के चार स्पीकर देती है, मतलब पीछे में दो स्पीकर रहते हैं, सामने में दो स्पीकर रहते हैं। अब बैक साइड के जो स्पीकर है छः इंच के, उसको निकाल कर हम लोग डालने वाले इसमें नाइन इंच के जे बी एल के स्पीकर, जिसका साउंड क्वालिटी आपको बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलेगा। पीछे में हम लोग ने नाइट विजन कैमरा डाला। देखिए जैसी रिवर्स गियर डालेंगे आप तो इस तरीके से आपको ग्रिड लाइन के साथ में व्यू देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने रिवर्स गियर डाला है, गियर से बाहर निकाला तो ये आपको वापस से डिस्प्ले ऑन हो गया। तो कैमरा भी इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया गया है। तो ये हुआ माई एंड्रॉयड।
सो गाइस, अभी हमारे पास में Mahindra Bolero B six variant है और इंस्टॉल कर रहे हैं जे बी एल के 450 वाट के ये ओवल स्पीकर्स। तो इसको करेंगे बैक साइड में इंस्टॉल। चलिए बताते हैं।
तो भाई ये है हमारी Mahindra Bolero B six variant गाड़ी और इसमें ऑलरेडी पहले से निप्पॉन के स्पीकर्स लगे हुए हैं, पर डिक्की में यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हमारे JBL के 9 इंच के ये स्पीकर्स। तो आप यहाँ देख सकते हो। तो भाई यहाँ पर इस जगह पे कंपनी ने ऑलरेडी स्पीकर्स दिए हुए थे इस गाड़ी के अंदर। ये वाले हैं निप्पॉन के स्पीकर्स हैं, आप देख सकते हो। ये स्पीकर्स कंपनी प्रोवाइड करती है। छः इंच का इसका साइज़ रहता है, लेकिन इसका साउंड क्वालिटी थोड़ा कम रहता है। तो उसकी जगह अभी हम लोग यहाँ डाल रहे हैं JBL के 9 इंच के ये 450 वाट वाट वाले स्पीकर जो कि यहाँ पर लगेंगे। और इसके लिए हमें एक फ्रेम की रिक्वायरमेंट होगी, तो ये जो फ्रेम है इसे हटाकर 9 इंच वाली फ्रेम यहाँ पर लगाएंगे। तो अभी यहाँ पर इसका काम चल रहा है। इसके अलावा यहाँ आप देख सकते हैं ब्लॉकबस्टर का एंड्रॉयड सिस्टम भी यहाँ पर डला हुआ है, जिसका कनेक्शन इन स्पीकर्स के साथ में होने वाला है। तो वीडियो बने रहिए, अभी मैं इसका आपको इंस्टॉलेशन बताता हूँ।
तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं हमारे पास में नाइन इंच का ये फ्रेम आ गया है दोनों साइड के लिए। तो यहाँ पर हमारे JBL के स्पीकर इस फ्रेम के अंदर कस जाएंगे और अंदर इंस्टॉल हो जाएंगे। तो ये फ्रेम की रिक्वायरमेंट होगी यदि आप नौ इंच के JBL के स्पीकर या कोई भी अदर कंपनी के स्पीकर्स लगाते हैं तो। अभी क्या होता है, बैक साइड में निपॉन के छः इंच की स्पीकर है वो इतना ज़्यादा पावर नहीं देते, लेकिन ये जो स्पीकर है इससे बेस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो आप, आप इसको प्रेफर कर सकते हैं। अभी मैं इसका साउंड टेस्ट भी बताऊंगा। उससे पहले देखिए जो कंपनी की सीटें थी उसको बाहर निकाल दिए गए, सीट कवर्स उसमें इंस्टॉल हो रहे हैं। लेकिन यहाँ आप देखेंगे जो फ्लोर है काफ़ी गंदा आपको कंपनी ने प्रोवाइड किया है, धूल मिट्टी लगने से स्मेल आ जाती है और गंदा भी हो जाता है। तो उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर है इलेवन डी लैमिनेशन इसे कहा जाता है। इसकी थिकनेस आप देखिए कितनी मोटी है। ये वाटरप्रूफ रहती है, पानी वानी गिरने पर बढ़िया आपका जो ओरिजिनल कारपेट है वो प्रोटेक्ट रहता है। धूल मिट्टी लगने पर बढ़िया गीले कपड़े से आप इसे साफ भी कर सकते हैं। और बैक साइड में वेलको स्टिक है जो कि आपके कारपेट पर जाके चिपक जाती है। टू पीस में ये मिलता है, फ्रंट और बैक पोर्शन पूरी गाड़ी को ये कवर करता है। तो ये चीज़ आप अपनी गाड़ी के लिए ज़रूर लगवाएं। इसे लगवाने से आपका जो फ्लोर है हमेशा के लिए प्रोटेक्ट हो जाता है। और नई गाड़ी आपने खरीदी तो इससे तो बिल्कुल आप लगवा लीजिए। अब इसे लगाने के लिए पहले सीटों को बाहर निकालना रहता है, तो हमने सीटें बाहर निकाल ली हैं। अब ये देखिए यहाँ पर इस लेमिनेशन का इंस्टॉलेशन यहाँ पर चालू कर दिया। फ्रंट साइड से लेकर पूरा बैक साइड तक ये पूरे कारपेट को कवर करता है। सब में इंपॉर्टेंट है भाई ये इलेवन डी वाला मैट है। इससे नीचे में लेमिनेशन आते हैं जो कि लेदर वाले रहते हैं, लेकिन ये जो है हैवी क्वालिटी वाला इलेवन डी मैट है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्वालिटी एकदम प्रीमियम क्लास की है। और इसे लगाने के बाद में अब आपका जो मेन कारपेट है जिसमें धूल मिट्टी लगने से स्मेल वगैरह आने लगती है, वो अब हमेशा के लिए प्रोटेक्ट हो जाएगा। कॉर्नर्स देखिए, सारे जो कॉर्नर्स है उसको फाइबर पार्ट के अंदर सील कर दिया गया, जिससे आपका मेन कारपेट के अंदर धूल मिट्टी नहीं जाएगी। तो ये इलेवन डी लेमिनेशन होता है, बोलेरो गाड़ी के लिए प्रॉपर आता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये यहाँ पर पूरा इसका फुल इंस्टॉलेशन भी हो गया है।
तो आप भी इस तरीके का 11D lamination अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं। इसे लगाने से आपकी जो गाड़ी है वो वाटरप्रूफ और डस्ट प्रूफ हो जाती है। तो ये हमारे लैमिनेशन का काम हो गया है। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो हमारे सीट है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर डुअल टोन कलर के सीट कवर्स यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं और सीटों जो बाहर निकाली थी उसको वापस से यहाँ पर लगा दी गई है। तो ब्लैक एंड बेज कॉम्बिनेशन के ये सीट कवर से काफ़ी अट्रैक्टिव लुक के साथ में आते हैं। गाड़ी का जो इंटीरियर उससे मैचिंग हो जाते हैं और लगने के बाद में गाड़ी का जो लुक है और भी बढ़िया हो जाता है। तो ये कवर्स हम लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए हैं। अब गाड़ी के बैक बम्पर की प्रोटेक्शन के लिए आपको एक बम्पर गार्ड की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये यू शेप का बम्पर गार्ड है जो कि बढ़िया है। यहाँ पर नीचे में दो क्लैम्प की मदद से इसको होल्ड किया जाता है और प्रॉपरली ये इंस्टॉल भी हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है क्लैंप एक अंदर लगाया गया। अब ये दोनों क्लैंप पे कनेक्ट होकर इसको नट से टाइट कर दिया जाएगा, जिससे ये प्रॉपरली यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो ये आप देखिए ये एल शेप का क्लैंप है जो कि अंदर लगाया गया है और ये नीचे में भी एल शेप का क्लैंप है जिसमें के थ्रू इसका क्या हो जाएगा, इंस्टॉलेशन हो जाएगा। तो ये यू शेप का बम्पर गार्ड आप लगा सकते हैं, या आप चाहिए तो फाइव पोल का भी बम्पर गार्ड आता है, वो भी आप प्रेफर कर सकते हैं, जिससे आपकी गाड़ी का बैक बम्पर है वो प्रोटेक्ट रहेगा। कोई भी बाइक वाला या कोई भी आके गाड़ी को हिट करता है तो उससे क्या होता है, आपकी बम्पर डैमेज हो जाता है, लेकिन ये जो चीज़ है ना उस चीज़ से प्रोटेक्ट करती है। अभी आपको ध्यान ये रखना है कि इंस्टॉलेशन करने से पहले आप इसे सेंसर के नीचे से लगवाएं ताकि आपकी गाड़ी के जो सेंसर है वो प्रॉपर वर्क करे, कैमरा है वो प्रॉपर वर्क करे। हम बात करेंगे यहाँ पर, तो इस गाड़ी के अंदर जो विंडो है उसके ऊपर में फिल्म का इंस्टॉलेशन किया जा रहा है। तो 70% विजिबिलिटी वाली फिल्म यहाँ पर लगाई जा रही है, जिसके अंदर से और बाहर से आप प्रॉपरली विजिबल देख सकते हैं, अंदर और बाहर का दोनों अच्छे से देखा जा सकता है। तो ये ट्रैफिक पुलिस इसमें आपको चालान वगैरह भी नहीं करती है। अब ये लगाना क्यों ज़रूरी है, गाड़ी आप धूप में लेके जा रहे हैं तो डायरेक्ट जो सनरेज धूप की किरणें जो अंदर आती है उससे गाड़ी हीट करने लगती है और हीटिंग की वजह से गाड़ी अंदर से गर्म होने लगती है। तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए ये फिल्म लगा सकते हैं आप, या फिर आपको ये फिल्म नहीं लगाना है तो वीआईपी कर्टन्स आते हैं, मैग्नेटिक कर्टन्स आते हैं, तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये 70% विजिबिलिटी वाली फिल्म का पूरी जगह इंस्टॉलेशन हो रहा है, छः विंडो पे और बैक साइड के डोर पे। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्रॉपर है, इसका इंस्टॉलेशन हो जाता है। तो आप भी अपने गाड़ी के लिए ये लगवा सकते हैं। इसके अलावा हम लोग बात करें तो यहाँ देखिए इसे इंस्टॉल कैसे किया जाता है। तो ये पूरी फिल्म को कट किया जाता है, फिर ये जो आप शैम्पू वाला पानी है उसके थ्रू इस फिल्म को लगाया जाता है और एक बार लगने के बाद में ईजिली ये लग जाती है और फिर निकलती भी नहीं है। इन फ्यूचर आपको कभी निकालना है तो ईजिली आप निकाल भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
यहाँ पर देखिए इंस्टॉलेशन कुछ इस तरीके से होता है, जिसमें फिल्म को कटिंग करके फिर इसको यहाँ पर अंदर से प्लेस किया जाता है, जिससे आपकी जो है, अब ये देखिए इस वाली विन, विंडो पे लगा दिया गया है। मैं आपको विजिबिलिटी बताऊँ, अंदर से बाहर आप देख रहे हो प्रॉपर विजिबल है, और बाहर से अंदर देखेंगे तो भी आपको पूरी विजिबिलिटी मिलेगी। तो 50 परसेंट वाली ये है। इसके अलावा हमारे जो कवर्स हैं, आपको एक लुक दिखा दूँ, प्रीमियम क्वालिटी का लेदर है जो कि लॉन्ग टाइम तक चलेगा। लोकल वाले आप लगाते हैं तो वो फट जाते हैं, लेकिन ये नापा लेदर है और ये लॉन्ग टाइम तक चलता है। तो आप ये नापा लेदर के कवर्स का इस्तेमाल करें, जिसमें देखिए हेडरेस्ट भी प्रॉपर है, फिटमेंट भी प्रॉपर है और लुकिंग वाइज भी अच्छा लगता है। तो इंटीरियर मैचिंग के डबल कलर में ये आपको मिल जाते हैं भाई सीट कवर्स। और इसके अलावा हम बात करेंगे भाई गाड़ी के अंदर कंपनी ने आपको कोई आर्मरेस्ट का सपोर्ट नहीं दिया। तो ये देखिए हमारे पास में वुडन से बना आर्मरेस्ट है, इसका एक ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूँ। तो ये देखिए ये जो है ना पूरा वुडन से बना है, हाई क्वालिटी वुडन है, क्वालिटी प्रोडक्ट है, ब्लैक कलर का है, आप बेज कलर का चाहे तो बेज कलर का भी मिल जाएगा। इसके अलावा इसकी खास बात यह है कि पीछे में एक बॉटल होल्डर का सपोर्ट दिया है, जिसमें आप एक लीटर की बॉटल ईजिली रख सकते हैं। पीछे में एक मोबाइल का पाउच दिया है जिसमें आप मोबाइल को कैरी करके रख सकते हैं। तो जो हमारी इंपॉर्टेंट एसेसरीज होती है वो आपको यहाँ पर इसके अंदर रखने के लिए सुविधा मिल जाती है। इसे इंस्टॉल करना बहुत ईजी है, सिंपली हैंड ब्रेक के पास में ले जाके रख दीजिए, इंस्टॉल हो गया, कोई स्क्रू फिटमेंट नहीं है। आप प्लास्टिक वाला लेते हैं तो उसमें स्क्रू फिटमेंट करना पड़ता है और कुछ दिनों बाद उसमें से आवाज़ वगैरह भी आने लगती है। यहाँ पर इसमें एक छोटा सा बूट स्पेस दिया है जिसमें आप अपना वॉलेट, कीरिंग, पर्ची वर्ची जो भी है वो रख सकते हैं। तो एक सफिशिएंट स्पेस भी आपको मिल जाता है। क्वालिटी फैब्रिक है, नापा लेदर यूज़ किया गया है, यहाँ पर महिंद्रा का लोगो भी है और ये जो चीज़ है ना एकदम इम्प्रेसिव है। आप यदि लॉन्ग जर्नी करते हैं तो आपका लेफ्ट आर्म है ना वो बहुत पेन करने लगता है, तो उसके लिए ये चीज़ ज़रूरी है। यहाँ देखिए कोई भी यहाँ पर आर्मरेस्ट कंपनी ने नहीं दिया है, अभी इसको आपको सिंपली इस तरीके से लजा ले ले जाकर यहाँ पर रखना होगा, क्योंकि ये प्रॉपर बोलेरो गाड़ी के लिए इसलिए यहाँ जाके फिक्स हो जाता है। थोड़ा सा आप इसके जो सीट बेल्ट है उसको साइड में कीजिए और ये हो गया install. Power window button easily आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, हैंड ब्रेक यूज़ कर सकते हैं, गियर नॉब पे भी आपका हाथ चले जाएगा। यहाँ देखिए बूट स्पेस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इंटीरियर मैचिंग हो गया, आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का हम लोगों ने सीट कवर डाला तो उससे मैचिंग ये हो गया। तो ये आर्मरेस्ट बैक साइड में देखिए मोबाइल पाउच का सपोर्ट है, इसको नीचे तक ये प्रॉपर चले जाता है और साथ ही साथ बॉटल होल्डर दिया है जिसमें बॉटल को कैरी करके आप रख सकते हैं। तो इस तरीके से आर्मरेस्ट का आपका इंस्टॉलेशन हो जाता है। तो ये आर्मरेस्ट यदि आपको चाहिए तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। अब बात करेंगे म्यूज़िक की।
सो गाइस आपने देखा जो हमारे JBL के नौ इंच के स्पीकर बैक साइड में डले हैं, उसका साउंड काफ़ी इंप्रेसिव है। साउंड क्वालिटी इंप्रूव करना है तो आप भी नौ इंच के स्पीकर बैक साइड में डाल सकते हैं। सीट कवर्स हमारे यहाँ पर इंस्टॉल हो गए हैं, आर्मरेस्ट इंस्टॉल हो गया, लेमिनेशन इंस्टॉल हो गया है और एक्सटीरियर एसेसरीज भी सारी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। फ्रंट साइड का एबीएस गार्ड भी आपको मिल जाता है, तो एबीएस गार्ड लगाने के बाद में आपकी गाड़ी पूरी की पूरी रेडी हो जाती है। तो आपको आपकी गाड़ी से रिलेटेड कोई भी एसेसरीज चाहिए, आपको पसंद आ रही हो तो हमसे कांटेक्ट कीजिए, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। तो ये सारी एसेसरीज आपको आफ्टर मार्केट कम कीमत में मिल जाती है, जिसमें आपने देखा कि एक्सटीरियर काम, इंटीरियर का काम, म्यूज़िक सिस्टम का काम सारा ही काफ़ी अच्छी तरीके से हो जाता है। तो आपको कुछ भी चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर मैसेज डालिए, आपको सारा सामान हम प्रोवाइड कर देंगे।